अगर आप एक रेस्टोरेंट या होटल चलाते हैं और आप चाहते हैं कि आप अपनी complaints को एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सके, तो सबसे पहले ये बात समझें कि हमें customer service recovery माइंडसेट, एक culture क्रिएट करना होगा। उसे कैसे हम कर सकते हैं? तो सबसे पहले चाहिए कि जो भी आपकी लीडरशिप है आपके होटल में या रेस्टोरेंट में, वो टॉप डाउन नीचे मैनेजर्स एंड then below सभी को इस तरीके से समझाएँ कि हमको अपनी हर customer कंप्लेंट को एक अपॉर्चुनिटी के रूप में लेते हुए उसकी recovery करते हुए एक बेटर एक्सपीरियंस customer के लिए क्रिएट करना है। दूसरा दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अपने स्टाफ को, हमारे टीम को, हमारे होटल में, हमारे रेस्टोरेंट में काम करने वाले सभी लोगों को तैयार करें by training, by training through various practices, जिससे कि हम complaints को एक पॉजिटिव अपॉर्चुनिटी के रूप में लें, उसके ऊपर काम करें, उसका सोल्यूशन निकालें और customer को दिखाएँ कि हम कैसे आपकी लाइफ बदल सकते हैं। थर्ड दोस्तों कि चाहिए आप एम्पावर करें सभी फ्रंटलाइन स्टाफ को वो क्विक डिसीशंस लेने के लिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है कि अगर आप रिस्पॉन्स टाइम हाई नहीं रखेंगे तो कहीं ना कहीं customer service recovery हैम्पर होती है और वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब भी customer कंप्लेंट करता है कि उसको एक प्रॉब्लम है, उसने कंप्लेंट करी और आपने बहुत टाइम लगा दिया, तो customer service recovery quality या culture या माइंडसेट जो बात कर सकते हैं वो हम शायद नहीं कर पाएँगे। चौथा है दोस्तों, कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट कि हम पूरा का पूरा एक customer service recovery माइंडसेट लेकर आएँ अपने सभी स्टाफ के अंदर, कि समझिए कि कैसे हमें अपने हर कंप्लेंट को, अपने customer की हर कंप्लेंट को एक पॉजिटिव अपॉर्चुनिटी के रूप में लेना है, क्योंकि वो एक ऐसा मौका है जहाँ पर हम customer का दिल जीत सकते हैं। तो अगर हम एक इमीडिएट एक्शन ले लें या एक क्वालिटी सोल्यूशन उनको दे दें जो कि उनके कहीं ना कहीं उनके मुताबिक, उनके बहुत करीब हो जो वो चाहते हैं, तो वो ओवर हैप्पी हो जाएँगे, वो डिलाइट हो जाएँगे और उनकी लॉयल्टी हमारे ब्रांड के साथ, हमारे होटल या रेस्टोरेंट के साथ बढ़ जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट है फिफ्थ पॉइंट दोस्तों की होटल की तरफ से ही या रेस्टोरेंट की मैनेजमेंट की तरफ से एक फॉर्मलाइज्ड प्रोसेस हो कि किस तरीके किस तरीके से एक कंप्लेंट को रिसीव किया जाए, उसे हैंडल किया जाए, उसे डॉक्यूमेंट किया जाए, उस पर सोल्यूशन निकालने के लिए क्या इमीडिएट जो हमारे हायरार्की मॉडल हैं, जिससे कि हमें अगर एस्केलेशन मैट्रिक्स है जिससे कि हमें इमीडिएट you know approval लेना है, वो इमीडिएट अप्रूवल ले सकें, और अगर कोई अप्रूवल नहीं दे पा रहा तो क्या हम एक्शन ले सकते हैं, ताकि customer को हम इमीडिएटली दिखा सकें कि हम आपके लिए कितने चिंतित हैं, हम आपके लिए कितने कंसर्न्ड हैं और हम आपको एक बहुत अच्छा सोल्यूशन जल्द से जल्द देना चाहते हैं। अगला है दोस्तों कि हम जब भी अपनी टीम की मीटिंग लेते हैं उनसे ही फीडबैक लें कि क्या ऐसे कंसर्न्स, ऐसे प्रॉब्लम्स customer के रहे हैं और उन्होंने क्या ऐसा इमीडिएटली किया जिससे कि उस समय customer को हम हैप्पी कर पाए। तो वो छोटे-छोटे Success stories जो होंगे, हमारे इंटरनल टीम्स आपस में जब उसको शेयर करेंगी उन फीडबैक्स के थ्रू, तो कहीं ना कहीं दूसरे मेंबर्स भी जो वो नहीं कर रहे होंगे तो वो भी उसको सीख पाएंगे। अगला है दोस्तों, जो भी स्टाफ, जो भी होटल में, रेस्टोरेंट में हमारा एम्प्लॉय है, जो भी अच्छी तरीके से customer service recovery कर रहा है, प्रॉब्लम को पॉजिटिवली हैंडल करते हुए, उसे एक अपॉर्चुनिटी समझते हुए उसको customer को हैप्पी कर रहा है, डिलाइट कर रहा है, तो उसे रिवॉर्ड करें एम्पली, उसे रिकॉग्नाइज करें लोगों के बीच में, ताकि और भी लोग मोटिवेट हों कि उन्हें भी प्रॉब्लम को, कंप्लेंट को प्रॉब्लम कंप्लेंट की तरह नहीं, उनको एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखना है। Behavior, good behavior when rewarded, you know, brings in more good behavior from other people around. That is what is required. अगला है दोस्तों कि आप डेटा कलेक्ट करें, एनालाइज करें। अलग-अलग customer complaints जो आती हैं वो किस तरीके का फीडबैक दे रही हैं, क्या complaints कैटेगराइज करने के बाद आपको पता चलेगा कि किस तरीके की कंप्लेंट कैटेगरी है, उनको किस तरीके के सोल्यूशन की ज़रूरत है, किस में टाइम की रेजोल्यूशन की प्रॉब्लम है, कहाँ पे क्वालिटी प्रॉब्लम है, कहाँ पे एम्बियंस की प्रॉब्लम है, और कहीं ना कहीं उस जेनेरिक, उस तरीके के, उस तरीके से जनरलाइज करके यू नो कंप्लेंट टाइप को और customer टाइप को और जिस तरीके से हम सोल्यूशन दे पा रहे हैं उससे कहीं ना कहीं हम एक एनालिसिस निकाल पाएंगे जो कि कहीं ना कहीं हमारे बाकी के customer जो आगे आएंगे, फिर दोबारा आएंगे, उनके लिए वो बहुत बेनिफिशियल होगा। That also will make a huge difference to the customer experience which we create. अगला है दोस्तों, हम एक customer फीडबैक लूप क्रिएट करें, मतलब हम अपने customer के साथ लगातार यू नो फॉलो अप करें उनके फीडबैक के ऊपर हम जब काम कर रहे हों, तो जब जब हम उस पर कुछ काम कर चुके हैं, उस पर एक्शन ले चुके हों, तो हम अपने कर उस customer को जिसने कंप्लेन करी हो उसको हम अवेयर करें कि सर हमने इस पर एक्शन लिया है और उसका ये अब आउटकम है और आपकी वजह से सर ये हो पाया, thank you so very much. उनको हम कहीं ना कहीं ग्रैटिट्यूड पे करें। He will feel great, he will feel valued and he will come again to your restaurant, to your hotel. Also, last but not the least, success stories हर उस इंडिविजुअल की जिसने अपने customer को प्रॉपरली अटेंड किया, एक कंप्लेंट को रिकवर किया और उसको अपॉर्चुनिटी के रूप में customer के सामने एक डिलाइटफुल एक्सपीरियंस के रूप में क्रिएट किया, उसे उसकी Success स्टोरी को all over the organization, all over the hotels and other chain of hotel which the brand might have, वहाँ सब जगह उसे पब्लिश करे, ताकि बाकी लोग उसको देखकर समझें कि उन्हीं की टीम में, उन्हीं के होटल में लोग कितने अच्छे अच्छे एक्सपीरियंसेस कर रहे हैं और किस तरीके से successfully customer service recovery stories create कर रहे हैं। तो अगर आप ये काम करते हैं, trust you me, you will not only bring in more sales to your hotel, to your restaurant, more walk-ins to your hotels and restaurant, बल्कि आप एक स्ट्रॉन्ग ब्रांड रेपुटेशन क्रिएट करेंगे अपने ब्रांड की। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी and you understood how you can do customer service recovery and how you can turn around complaints, you know, customer complaints into opportunities to bring and make customer experiences better. तो दोस्तों मेरी channel Ajit Panicker Official को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं। फिर मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the very best, take care.